स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है। 8 august 2024 को जब एग्जाम हुआ तो उसके बाद मैंने ये रिव्यू के लिए वीडियो डाला था। तो इस वीडियो के नीचे बहुत सारे कमेंट आए। आप लोग सबसे पहले ये कमेंट चेक कीजिए, यहाँ पर क्या लिख रहे हैं स्टूडेंट। तो सबसे पहले देखो, स्टूडेंट ने लिखा है रीडिंग वाज वेरी डिफिकल्ट, और उसके नीचे भी किसी ने इनको रिप्लाई किया है I also feel hard mainly in the last insect one वाला जो पैसेज था उसमें ये कह रहे हैं। उसके बाद ये एक और कॉमेंट देखिए, यहाँ पे लिखा है रीडिंग वाज वेरी हार्ड। और ये एक और कमेंट देखिए, listening writing was very easy, reading first and second passage easy, third one was difficult. देखो स्टूडेंट, अगस्त मंथ में जो आगे एग्जाम होने वाले हैं उसमें अगर आपका किसी भी डेट का एग्जाम है, चाहे Academic का है चाहे जीटी का है, दोनों के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो कमेंट आपने रीड करे हैं ना, मैं नहीं चाहता हूं कि आपके साथ वो दिक्कत हो, आपके साथ वो परेशानी हो, और फ्री में मैं सारा कुछ आपको देने जा रहा हूँ। क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सिमिलर टाइप के क्वेश्चन अगर फर्स्ट पैसेज में आते हैं तो वो ईजी कैसे बन जाते हैं, और सिमिलर टाइप के क्वेश्चन अगर आपको लास्ट पैसेज में आते हैं तो वो डिफिकल्ट कैसे बन जाते हैं। मेरा कहने का मतलब ये है कि जैसे मान लो ट्रू फॉल्स not given या येस नो not given वाले क्वेश्चंस होते हैं, वो आपको पता फर्स्ट वाले में भी आते हैं और लास्ट वाले में भी आते हैं। तो इसी डिफरेंस को हम समझेंगे कि फर्स्ट वाले हमें इजी लगते हैं, लास्ट वाले डिफिकल्ट लगते हैं। तो इस डिफरेंस को क्लियरली समझने के लिए मैंने दो पैसेज लिए हैं। एक फर्स्ट वाला पैसेज है जिसमें हमारे पास ट्रू फॉल्स not given वाले क्वेश्चन है, और एक हमारे पास लास्ट वाला पैसेज है। दोनों के लिए सिमिलर टेक्निक यूज की जाती है, लेकिन फर्स्ट वाला पैसेज थोड़ा सा हमें इजी लगता है, लास्ट वाला डिफिकल्ट लगता है। इसको डिफरेंस को समझने की कोशिश करते हैं। शुरू से लेकर एंड तक वीडियो को देखना है, स्किप नहीं करना है, प्यारा सा कमेंट छोड़ देना है, वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आपने फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर विजिट किया है। ये पैसेज आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर, ये 23 सितंबर को रिपीट हुआ है पैसेज, और जो स्टूडेंट हमसे प्रेडिक्शन बाय करते हैं उनको ये पैसेज दिया गया था, उनको फायदा भी हुआ। और जो सारे क्वेश्चन है या पैसेज है सारे का सारा सेम एग्जाम में आपको देखने को मिला था। अहेड ऑफ इट्स टाइम इस पैसेज का नाम है। तो आइए हम इसके थोड़े क्वेश्चन देखते हैं कि ट्रू फॉल्स not given वाले क्वेश्चन इसके कैसे थे एग्जाम में जो आए थे। तो पहला क्वेश्चन आप देखिए, the Ramahanga river often floods. इसकी अगर आप ट्रांसलेशन करेंगे तो इसका मीनिंग ये बनता है कि जो रमाहंगा रिवर है वो अक्सर ही उसमें बाढ़ आती है, मतलब उसमें फ्लड्स आते रहते हैं। तो इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट कीवर्ड है वो है आपका ऑफन, जिसके ऊपर आपका true false not given decide होने वाला। लेकिन इसके बावजूद भी आपको इसका आंसर नहीं मिलेगा। रमंगा रिवर भी लिखी हुई है, फ्लड्स भी लिखा हुआ है, सब कुछ लिखा हुआ है, लेकिन फिर भी आंसर नहीं मिलेगा। इतना ट्रिकी आंसर क्यों है उसके बारे में बात करते हैं, जरा पैसेज में जाते हैं। ये देखिए यहाँ पर रमंगा रिवर आपको दिखाई दे रही है, लेकिन अगर आप इस टेक्स्ट को सारा रीड कर लेंगे तो आपको कहीं पर भी ये समझ में नहीं आएगा कि उसमें जो फ्लड आते थे वो अक्सर ही आते रहते थे। चलिए मैं आपको थोड़ा रीड करके दिखाता हूँ। इसने लिखा, having been very high for days the river had the last fallen and the Tobin was eager to see what changes the floods had brought. The family farm borders the river and a 4 metre high flood bank testifies to its natural tendency to flood. देखो ये सारा कुछ आप पढ़ते रहोगे लेकिन आपको ना ऐसे कुछ भी नहीं पता चलेगा कि उसमें अक्सर ही फ्लड आते थे या नहीं आते थे।
उसके लिए सिर्फ इसने एक वर्ड यूज किया है, वो है ये वाला word, it's natural tendency. Natural tendency का मतलब क्या है कि इसका एक नेचुरल स्वभाव ऐसा है कि इसमें फ्लड्स आते रहते हैं। तो अक्सर वर्ड उसने कहीं पे भी यूज नहीं किया है, ना ही उसका कोई सिनोनिम्स लिखा है। तो बहुत सारे स्टूडेंट को शायद लगेगा कि ऑफन का कोई जिक्र नहीं है, बाकी तो सब कुछ लिखा हुआ है, फ्लड के बारे में भी लिखा, लेकिन ये पता नहीं चल रहा है कि इसमें अक्सर ही फ्लड्स आते हैं, तो वो शायद इसका आंसर नॉट गिवन लगा सकते हैं। यहाँ पर देखिए इसका आंसर वोकैबुलरी के ऊपर नहीं है, इसका आंसर नेचुरल सेंस के ऊपर है कि आपकी सेंस कितनी तेज है। तो इसके ऊपर उसने पूरा एक आंसर बना दिया। तो इस प्रकार के ट्रू फॉल्स आपको एग्जाम में आते हैं। तो जब आप रियल एग्जाम लेवल की प्रैक्टिस करते हैं तभी आपको इसका एडवांटेज मिलता है, क्योंकि जब आप कैम्ब्रिज की प्रैक्टिस करते हैं ना, कैम्ब्रिज में ये सब चीज़ें इतनी ईजिली दी होती हैं कि आपको कॉन्फिडेंस आ जाता है कि आपकी प्रेपरेशन बहुत अच्छे से हो गई है। लेकिन जो एग्जाम में रीडिंग आती है वो बिल्कुल ये वाली रीडिंग आती है, कैम्ब्रिज वाली रीडिंग नहीं आती। तो इसलिए मेरी आप लोगों से यही रिक्वेस्ट रहेगी कि जब तक भी आप प्रैक्टिस कर रहे हैं आपका एग्जाम तक, तो आप कोशिश करिए रियल एग्जाम पैसेजेस की प्रैक्टिस करें। इसके रिपीट होने के भी चांस बहुत ज़्यादा होते हैं। अभी रिसेंटली जो एग्जाम निकल कर गया इंसेक्ट वाला पैसेज हमारी प्रेडिक्शन में पड़ा हुआ था, हालांकि उसके क्वेश्चन जरूर डिफरेंट थे, लेकिन डेफिनेटली उसका फायदा आपको मिलता है। उससे पहले भी बहुत बार हमारी प्रेडिक्शन रिपीट हो चुकी है। तो अगर आपको चाहिए, आपको नंबर दिख रहा है स्क्रीन के ऊपर, आप हमारे साथ कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। बाकी ये सारे टिप्स एंड स्ट्रेटजीज हमने अपने क्रैश कोर्स में भी कवर करे हैं। उसके चार्जेस 1500 है, उसमें आपको प्रेडिक्शन फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाता है। और अगर आपको ONLINE CLASSES चाहिए तो भी आप हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं, नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आपको जो है वो एग्जाम में देखने को मिलेंगे। उसी प्रकार से जैसे ये थर्ड नंबर क्वेश्चन को थोड़ा रीड करते हैं, कहता है Tobin could not decide what part of the body the bone came from. अब ये वाला जो क्वेश्चन है इसके ऊपर फिर से वही चीज मैं आपको जो बता रहा हूँ, जो मैंने ऊपर वाले क्वेश्चन में, फर्स्ट वाले क्वेश्चन में बताई थी, सेम वही चीज इस क्वेश्चन के ऊपर भी लागू हो रही है कि टॉबिन जो था वो डिसाइड ही नहीं कर पा रहा था कि बॉडी के कौन से हिस्से से बोन जो थी, जो हड्डी थी वो आई थी, तो वो डिसाइड नहीं कर पा रहा था। ये देखो, ये लैंग्वेज देखने को बहुत ईजी लग रही है, लेकिन जब आप इसको पीछे जाके फाइंड आउट करेंगे तो आपको मुश्किल आएगी। चलिए इसको भी देखते हैं। तो देखिए स्टूडेंट, सेकंड बॉडी पैराग्राफ में यहाँ पे देखिए आपको बोन दिख रहा है, तो मतलब इसकी लोकेशन तो बिल्कुल यहाँ पर ही है। तो ये वाला पैराग्राफ आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा, लेकिन जब आप इसको क्वेश्चन के साथ मैच करेंगे तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा कि उस, वो डिसाइड कर पा रहा था या नहीं कर पा रहा था। तो ये देखिए यहां से थोड़ा इसको रीड करते हैं, कहता है then getting closer he realised it was a bone. उसको ये तो पता चल गया था कि ये एक बोन है, लेकिन हमारा क्वेश्चन था कि कौन से बॉडी पार्ट से आई है वो नहीं वो डिसाइड कर पा रहा था। Such a thing was not uncommon in these parts, he had often come across bone fragments और इवन होल स्केलेटन्स।
of cows and sheep. अब इस सेंटेंस का मीनिंग थोड़ा समझने की कोशिश करो। नॉट अनकॉमन का मतलब है कॉमन था वो, मतलब ये चीज बिल्कुल साधारण सी थी उसके लिए कि उसको ये सब चीजें तो वहां पे मिलनी ही थी, जैसे स्केल्टन हो गया, काओ या शीप का हो सकता है। हमारा क्वेश्चन दोबारा से मैं आपको बता रहा हूं, हमारा क्वेश्चन इस चीज के ऊपर है कि वो डिसाइड नहीं कर पा रहा था कि ये हड्डी किसकी है। लेकिन उसके बाद थोड़ा देखिए, but as he scraped aside the stone he realised it was a human bone, something quite new in his experience. तो ये वाला जो सेंटेंस है, ये वाला सेंटेंस आपका डिसाइडिंग सेंटेंस है कि आपका आंसर ट्रू जाएगा, फॉल्स जाएगा या not given जाएगा। तो इसका मतलब ये बनता है कि उसको रियलाइज हो गया था कि ये किसी ह्यूमन की हड्डी है। तो मतलब मेरा कहने का ये है कि ये सारा पैराग्राफ आपको पढ़ना पड़ेगा, उसकी सेंस बनानी पड़ेगी। ये नहीं है कि एक वर्ड के ऊपर आपका आंसर बन जाएगा, जैसे नॉर्मली हम ट्रू फॉल्स नॉट गिवन में करते हैं। तो ये देखिए यहां पर उसने पूरा पैराग्राफ के साथ उसकी मैचिंग कर रखी और लास्ट में जाकर उस चीज को बता दिया है कि उसको पता चल गया था कि ये ह्यूमन की ही हड्डी है। लेकिन क्वेश्चन में वो क्या कह रहा है, क्वेश्चन में वो ये कह रहा था कि वो डिसाइड ही नहीं कर पा रहा था। तो उसने तो स्टार्टिंग में थोड़ा सा आपको बताया कि उसको ये डाउट हो रहा था कि ये काऊ की हड्डी है या किसी और की है, लेकिन बाद में उसको पता चल गया था कि ये ह्यूमन की ही हड्डी है। तो ये देखिए कितना कंफ्यूजिंग आंसर, आंसर इसका फॉल्स हो जाएगा। मे बी आप में से बहुत सारे स्टूडेंट इसका आंसर ट्रू भी कर सकते हैं। उसी प्रकार से हम लास्ट पैराग्राफ को भी देख लेते हैं। अगर जैसे पता कि आपको लास्ट पैराग्राफ में भी येस नो या ट्रू फॉल्स वाले क्वेश्चंस आते हैं, जैसे, जैसे आप लोग देख सकते हैं ये अक्टूबर मंथ में हमारी प्रेडिक्शन पीडीएफ से ये वाला पैसेज हुआ था repeat, Asian space to satellite technology वाला। तो इसके ट्रू फॉल्स को भी जरा देखते हैं कैसे ट्रू फॉल्स आपको देखने को मिल सकते हैं एग्जाम में। Ancient China had already deployed rockets as a military purpose as early as 500 years ago. मतलब इसका ये है सिंपल कि मिलिट्री पर्पस के लिए एंशिएंट चाइना ने 500 साल पहले ही अपने रॉकेट डिप्लॉय कर दिए थे। डिप्लॉय का मतलब होता है तैनात करना। तो मतलब इस क्वेश्चन में हमने ये देखना कि 500 साल पहले ही उन्होंने कर दिया था या 500 साल बाद किया, मतलब ये टाइम के ऊपर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन रहने वाला है। तो क्वेश्चन में जाकर आपको ये सारी मैचिंग मिल सकती है, 500 भी मिल सकता है, एंशिएंट चाइना भी मिल सकता है, रॉकेट्स भी मिल सकते हैं। तो आइए जरा देखते हैं। तो ये देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर आपको मिल जाएगा rocket technology has progressed considerably since the days of fire arrows, first used in China around 500 BC। यहाँ पर ही आपका आंसर जो है वो खत्म हो जाएगा। अब देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर आपको रॉकेट भी मिल रहा है, आपको चाइना भी मिल रहा है, आपको 500 भी मिल रहा है, लेकिन फिर भी इसका आंसर फॉल्स है। फॉल्स आंसर क्यों है? क्योंकि उसने क्वेश्चन में आपसे पूछा था 500 साल पहले। 500 साल पहले का मतलब जैसे मान लो आज 2024।
चल रहा है, तो 2024 से 500 साल पहले मतलब 1524 के आसपास, लेकिन 500 बीसी लिखा हुआ है। अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो पता चल जाएगा। 500 बीसी का मतलब है कि 500 सदी के आसपास, जिसको हम बोलते हैं 500 वाला जो पीरियड था उसके आसपास, ना कि 1500 वाले पीरियड के आसपास। तो इसलिए आंसर इसका फॉल्स हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन आपको सेक्शन थ्री में देखने को मिलेंगे। स्टूडेंट देखो, ऐसी वीडियोस बनाने में मेहनत बहुत ज़्यादा लगता है, तो अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे तो थोड़ा मोटिवेशन मिलता है। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक देना, चैनल को भी सब्सक्राइब आपने कर लेना है अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। तो देखो स्टूडेंट, जो लिस्ट ऑफ हेडिंग है वो अगर आपको थर्ड सेक्शन में आएंगे तो बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग होंगे। मतलब मेरा कहने का यह है कि इसके आंसर्स आसानी से आपको नहीं मिलने वाले। तो अगर आप लोग जानना चाहते हैं कि आपको लिस्ट ऑफ हेडिंग कैसे आ सकते हैं एग्जाम में, जैसे आप लोग देख सकते हैं ये थर्ड सेक्शन के लिस्ट ऑफ हेडिंग है। अगर आप रियल एग्जाम लेवल के लिस्ट ऑफ हेडिंग की प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये जो मैं आपको बता रहा हूँ सारा रियल एग्जाम पैसेजेस बता रहा हूँ जो हम प्रेडिक्शन देते हैं, तो आप भी बाय कर सकते हैं, आप उसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं, उस हिसाब से आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो थर्ड सेक्शन में आने के चांसेस थोड़े से कम है, ज़्यादातर वो सेकंड पैसेज में ही आते हैं। सेकंड पैसेज वाले जो होते हैं वो मॉडरेट लेवल के होते हैं। जो सेकंड पैसेज वाले होते हैं वो भी मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ, जैसे आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। अगर आपको इस प्रकार के लिस्ट ऑफ हेडिंग आएंगे, जैसे आप देखिए 14 से 20 तक यहाँ पे लिखी हुई, जो कि आने के चांसेस भी हैं, तो वो थोड़े से ईजी आपको हो सकते हैं एग्जाम में आपको देखने को मिले। ये सब आपको रियल एग्जाम पैसेजेस आपको दिखा रहा हूँ स्क्रीन के ऊपर। अगर आपको चाहिए तो आप हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको बिल्कुल सही इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, एग्जाम में जो चीज़ आपको आ सकती है वही चीज़ आपको बता रहा हूँ। तो अब ये ऐसी बात है, जो चीज़ आपको एग्जाम में आ सकती है अगर आप उसी चीज़ की प्रैक्टिस करते हैं तभी आपको इसका फ़ायदा होता है। तो अगर आपको ये सारे प्रेडिक्शन पैसेजेस चाहिए जो एग्जाम में रिपीट होते हैं बार बार, जिसकी पॉसिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा हायर होती है, उसमें हम आपको राइटिंग्स भी देते हैं, स्पीकिंग के थर्टी क्यू कार्ड्स देते हैं। जो नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है ना, आप हमारे साथ कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। किसी को भी ONLINE CLASSES चाहिए तो भी आप हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी की जो कैटेगरीज रह गई हैं वो किसी और वीडियो में कवर करूंगा, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है, आप लोगों को लंबे वीडियोस देखने पसंद नहीं है। प्यारा सा कमेंट कमेंट सेक्शन में जरूर छोड़ देना, इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.